Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि HP से वाट कैसे बनाते हैं, HP से kilowatt कैसे बनाते हैं, watt to hp कैसे करते हैं और kilowatt to hp कैसे करते हैं। दोस्तों, Electrical इंटरव्यू में ये सवाल जरूर पूछा जाता है जो कि बहुत सिंपल होता है, बट कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं और वो गलत आंसर दे देते हैं, जिसके कारण उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में और बड़ी ही आसानी से बताऊंगा कि आप कैसे कोई भी कन्वर्जन कर सकते हो। और दोस्तों, वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक टिप भी दूंगा जिसको याद करके आप इजीली कभी भी नहीं भूलोगे कि आपको कैसे एक कन्वर्जन करनी है, और जब फिर आप इंटरव्यू में आंसर दोगे तो आपका सिलेक्शन होना पक्का रहेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम hp to watt कैसे करते हैं इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, हमें यह पता है कि जो हमारा एक HP होता है उसमें 746 वाट होते हैं। दोस्तों, जो HP होता है इसका मतलब होता है horsepower, बट क्योंकि हमें पता है कि जो हमारी कोई भी पावर की रेटिंग होती है Electrical में, वो हम वाट में या kilowatt में कैलकुलेट करते हैं, तो हमें कन्वर्ट करना पड़ता है HP को वाट में या kilowatt में। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों एक HP में 746 वाट होते हैं। अब आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि ये बताओ कि दो HP में कितने वाट होंगे। तो आपको सिंपल करना क्या है कि दो को गुना करना है 746 से, तो आपके पास आ जाएगा 1492 वाट। ऐसे ही तीन HP में भी निकाल सकते हो, तीन गुना 746 वाट। चार HP में भी अब आपको चार से गुना कर देना 746 से। अगर पांच HP में पूछे तो पांच को गुना कर देना 746 से। ऐसे ही जितने भी HP में पूछे, मान लीजिए कि आपसे 1000 HP में पूछते हैं कि कितने वाट होंगे, तो आपको 1000 को गुना कर देना है 746 से। तो ये बहुत ही सिंपल होता है कि HP से वाट कैसे निकालते हैं, बट कभी भी इंटरव्यू में ये सिंपल सा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। तो अब हम बात करते हैं कि HP से kilowatt कैसे निकालते हैं। तो दोस्तों, HP से kilowatt निकालने के लिए पहले हमें यह पता होना चाहिए कि एक HP में कितने kilowatt होते हैं। तो उसको हम पहले थोड़ा सेट राइट करते हैं कि एक HP में कितने kilowatt होते हैं। अब हमें यह तो पता है कि एक HP में 746 वाट होते हैं। अब दोस्तों, एक kilowatt में 1000 वाट होते हैं। जो किलो है ये 1000 के बराबर होता है, तो एक kilowatt में 1000 वाट होते हैं। तो अगर हमें अब एक वाट में निकालने हैं कितने kilowatt होंगे, तो कैसे निकालेंगे, एक वाट इक्वल टू एक से डिवाइड हो जाएगा 1000। ठीक है, हमने क्या किया, इस वाले फॉर्मूले में 1000 को इस साइड ले गए नीचे। ठीक है, तो हमारे पास आया था एक वाट में एक बटा एक हजार kilowatt. ठीक है, अब ऐसे ही अब हमारे पास 746 वाट है, तो हमें इसे अगर kilowatt में कन्वर्ट करना है तो सिंपल हम क्या करेंगे, 746 को भाग कर देंगे 1000 से। तो जब हम 746 को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास kilowatt में वैल्यू आ जाएगी जो आती है 0.746 kilowatt. तो इसका मतलब ये हुआ कि जो एक HP है उसमें 0.746 kilowatt होते हैं।
अब हमें एक HP में पता लग गया कि कितने kilowatt होते हैं। तो सिंपल अगर अब हमसे पूछा जाए कि दो HP में कितने kilowatt होंगे तो पहले हम क्या करेंगे, दो HP को वाटेज में निकाल लेंगे। तो हम क्या दो को सात सौ छियालीस से गुना किया तो ये चौदह सौ बानवे वाट आ गया। अब हम चौदह सौ बानवे को डिवाइड कर देंगे एक हजार से, क्योंकि वाट को kilowatt में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना है, एक हजार से डिवाइड करना है, जैसे कि हमने पहले सीखा। ठीक है, अब ऐसे ही अगर आपसे पूछा जाए कि तीन HP में बताओ कितने kilowatt होंगे, तो पहले आपको तीन HP में कितने वाट होते हैं वो निकाल लेने हैं। वो निकालने के लिए आपको पता है सात सौ छियालीस से गुना करना है। अब जो वाटेज आ जाएगी इसको हमें डिवाइड कर देना है एक हजार से, तो हमारे पास kilowatt में रेटिंग आ जाएगी। सिंपल है ना दोस्तों। इंटरव्यू में ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि HP से kilowatt निकालें, ना कि HP से वाट, क्योंकि वो बहुत ही सिंपल होता है। ठीक है, अब ऐसे ही चार HP में पूछा जाए तो आपको चार को सात सौ छियालीस से गुना कर देना है और उसको वाटेज को kilowatt में कन्वर्ट कर देना है डिवाइड करके हजार से। अब ऐसे ही पांच HP को भी आप कर सकते हो। आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा कि हम कैसे निकाल रहे हैं। ठीक है, तो दोस्तों आपने HP से बाट बनाना भी सीख लिया, अब HP से kilowatt बनाना भी सीख लिया। अब हम बात करते हैं कि बाट से HP कैसे निकालते हैं। दोस्तों इंटरव्यू में क्वेश्चंस बाट से HP या kilowatt से HP कैसे कन्वर्ट करते हैं वो ही आएगा, ऐसा कभी नहीं आएगा कि HP से बाट कैसे निकालें। तो अब हम इसके बारे में सीखते हैं। तो हमें पहले यह पता होना चाहिए कि एक बाट में कितने HP होते हैं, फिर हम इजीली निकाल सकते हैं किसी भी बाट के लिए कि उसमें कितने HP होंगे। तो हमें पता है दोस्तों कि एक HP में सात सौ छियालीस बाट होते हैं। ठीक है, तो अगर हमें अब ये निकालना है कि एक बाट में कितने HP होंगे, तो सिंपल हम क्या करेंगे, एक से डिवाइड कर देंगे सात सौ छियालीस को, तो हमारे पास आएगा कि एक बाट में कितने HP होंगे। तो जब हम इसे डिवाइड करेंगे तो ये आ जाता है एक बाट इक्वल टू एक बटा सात सौ छियालीस HP. ठीक है, सिंपल है ना। अब ऐसे ही अगर आपसे पूछे कि दो बाट में बताओ कितने HP होंगे, तो सिंपल दो को डिवाइड कर देना है सात सौ छियालीस से। ठीक है, तो उतने HP आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो सिंपल सी बात है कि कितने बाट में आपसे पूछा जा रहा है कि इसमें कितने HP होंगे, तो उतने से आपको डिवाइड कर देना है सात सौ छियालीस से। ठीक है, अब मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि एक हजार बाट में कितने HP होंगे, तो आपको एक हजार को भाग कर देना है सात सौ छियालीस से। तो जब आप इसे भाग करोगे तो ये आपके पास आ जाता है एक पॉइंट तीन चार HP. ठीक है, अब ऐसे ही मान लीजिए पांच हजार बाट में पूछा जाए कि कितने HP होते हैं, तो अब आपको पांच हजार से डिवाइड कर देना है सात सौ छियालीस से, तो ये आ जाएगा छह पॉइंट सात जीरो HP. ऐसे ही दस हजार बाट से पूछा जाए तो दस हजार को भाग कर देना सात सौ छियालीस से। ठीक है, तो इस प्रकार से बाट से HP निकाला जाता है। दोस्तों क्वेश्चंस इसी प्रकार से आते हैं, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको सिंपल याद रखना है कि आपको मल्टीप्लाई करना है सात सौ छियालीस से या डिवाइड करना है। ठीक है, अब हम kilowatt से HP कैसे निकालते हैं उसके बारे में जानते हैं। अब दोस्तों kilowatt से HP निकालने के लिए पहले हमें फिर से यही पता होना चाहिए कि एक HP में कितने kilowatt होते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी हमने बात की कि एक HP में सात सौ वाट होते हैं। अब हम बाट को कन्वर्ट करेंगे kilowatt में, तो उसे कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, जितने हमारे पास वाटेज होती है उसको डिवाइड कर देते हैं एक हज़ार से। तो यहाँ पर हमारा सात सौ छियालीस वाट है, तो अगर हम इसे kilowatt में करेंगे तो सात सौ छियालीस को डिवाइड करेंगे एक हज़ार से, तो ये आ जाता है पॉइंट सात चार छह kilowatt. तो इसका मतलब हमारा क्लियर हो गया कि एक HP में पॉइंट सात चार छह kilowatt होते हैं। ठीक है, अब फिर से हमें ये निकालना है कि अब एक kilowatt में कितने HP होंगे। तो उसे निकालने के लिए हमें ये तो पता है कि एक HP में पॉइंट सात चार छह kilowatt होते हैं। तो अब हम एक kilowatt में निकालने हैं कितने HP होते हैं, तो एक को डिवाइड कर देंगे पॉइंट सात चार छह से। सिंपल हमने किया क्या, इस फॉर्मूले में जे पॉइंट सात चार छह इस साइड ले गए तो ये डिवाइड आ गया। ठीक है, तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाता है एक पॉइंट तीन चार HP. ठीक है दोस्तों, तो सिंपल हम इसी प्रकार से मान लीजिए हमसे पूछते हैं कि दो kilowatt में कितने HP होंगे, अब हम दो को डिवाइड कर देंगे पॉइंट सात चार छह से। ठीक है दोस्तों, आपने देखा होगा जब हम watt to hp कर रहे थे तो हम सात सौ छियालीस से भाग कर रहे थे, बट अब हम kilowatt to hp कर रहे हैं तो पॉइंट सात चार छह से डिवाइड करेंगे। तो जब हम इसे डिवाइड करते हैं तो यह आता है दो पॉइंट छह आठ HP. ऐसे ही तीन kilowatt के लिए निकाल सकते हो, तीन को डिवाइड करोगे पॉइंट सात चार छह से, और अगर पांच kilowatt के लिए निकालना है तो पांच को डिवाइड करेंगे पॉइंट सात चार छह से, तो हमारे पास आएगा छह पॉइंट सात जीरो HP. तो दोस्तों इस प्रकार से आप किसी भी kilowatt को कन्वर्ट कर सकते हो इजीली HP में। दोस्तों इंटरव्यू में यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि बहुत सिंपल होते हैं, बट बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि जहां पर हमें डिवाइड करना है या फिर मल्टीप्लाई करना है, और कई बार सात सौ छियालीस से डिवाइड कर देते हैं जबकि करना होता है पॉइंट सात चार छह से। ठीक है, तो दोस्तों अब मैं बात करता हूं टिप के बारे में जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। तो आपको सिंपल याद रखना है कि अगर हमें HP से बाट बनाने हैं तो सिंपल आपको जितने भी HP की मोटर है उसको सात सौ छियालीस से गुना कर देना है, तो आपकी जो रेटिंग है वो वाटेज में आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही अगर आपको HP से kilowatt बनाने हैं तो सिंपल आपको क्या करना है, एक को गुना करना है सात सौ छियालीस से और उसे भाग कर देना है एक हजार से, तो आपकी जो रेटिंग है वो आ जाएगी kilowatt में। ठीक है दोस्तों, मतलब अगर आपको HP से बाट करना है तो सात सौ छियालीस से गुना करना है, वहीं पर अगर आपको HP से kilowatt में कन्वर्ट करना है तो आपको सात सौ छियालीस से गुना करना है, बट उसको फिर डिवाइड कर देना है एक हजार से, तो जो भी आपकी रेटिंग आएगी वो kilowatt में आ जाएगी। ठीक है, ऐसे ही अगर आपको बाट से HP में कन्वर्ट करना है तो सिंपल आपको जितने बाट होंगे उसको डिवाइड कर देना है सात सौ छियालीस से। दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि जब आपने HP से बाट में किया तो आपने यहां पर गुना किया सात सौ छियालीस से, बट जब आप बाट से HP में करोगे तब आपको डिवाइड करना है। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही अगर आपको kilowatt से HP में कन्वर्ट करना है तो आपको याद रखना है कि जितने भी kilowatt है उसको आपको डिवाइड कर देना है पॉइंट सात चार छह से। ठीक है, तो ऐसे डिवाइड करने के बाद आपके पास आ जाएगा कि कितने kilowatt में भी कितने HP होते हैं, आप इजीली निकाल सकते हो। तो दोस्तों आपको ये चार चीजें याद रखनी है। अगर आपने ये याद रखी तो आप कभी भी नहीं भूलोगे और आप कंफ्यूज भी नहीं होगे और आप इजीली किसी भी इंटरव्यू का आंसर दे सकते हो और आपकी सिलेक्शन होना पक्का है। तो दोस्तों अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.